दोस्तों 24 फरवरी 2022 के बाद से हमने जो भी वीडियो गोल्ड के ऊपर बनाया, वो वीडियो के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया कि ये लेवल्स गोल्ड के अंदर नए इन्वेस्टमेंट के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। आप देख सकते हो तब से लेकर अब तक गोल्ड के अंदर एक अच्छी गिरावट आई है और गोल्ड अभी कंसोलिडेट कर रहा है। चलो अब ये वीडियो से पता करने की कोशिश करते हैं कि वो कौन से लेवल्स होंगे जहां पर हम गोल्ड के अंदर निवेश के बारे में सोच सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। दोस्तों 24 फरवरी 2022 को जब रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर की शुरुआत हुई थी और उस दिन जो गोल्ड ने लो बनाया था 1778 का, वो आने वाले दिनों में गोल्ड के लिए सपोर्ट का काम करेगा। अगर गोल्ड ये लेवल को तोड़ता है तो गोल्ड के अंदर गिरावट 1830 से 1860 के एरिए तक बढ़ सकती है, यानी कि ये लेवल टूटने के बाद सपोर्ट बहुत ही पास में है। हमने आपको हमारे पुराने वीडियो से लगातार बताया है कि गोल्ड ने ये एरिया के पास आठ महीने कंसोलिडेट किया था और इसीलिए ये 1830 से 1860 का एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट बन जाता है। गोल्ड के डेली चार्ट के ऊपर अगर हम गोल्ड के सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस लगाते हैं तो हमें पता चलता है कि 100 दिनों का और 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आता है इसी महत्वपूर्ण सपोर्ट के पास। उसी तरह से 1680 डॉलर से गोल्ड के अंदर जो तेज़ी बनी 2070 डॉलर तक, वहाँ पर अगर हम फिबोनाची का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता चलता है 61.8% यह महत्वपूर्ण फिबोनाची लेवल आता है 1830 डॉलर के पास। तो दोस्तों आप देख सकते हो 1830 डॉलर से 1860 डॉलर का लेवल डेली चार्ट के ऊपर बहुत ही महत्वपूर्ण है। गोल्ड के डेली चार्ट से अगर हम गोल्ड के वीकली चार्ट पर जाते हैं तो हमें पता चलता है गोल्ड के वीकली चार्ट के ऊपर शूटिंग स्टार ये बेरिश रिवर्सल पैटर्न बना है और इसके बाद गोल्ड के अंदर एक अच्छी गिरावट भी आई है। ये गिरावट के अंदर गोल्ड ने उसका ब्रेकआउट लेवल को भी टेस्ट किया है। गोल्ड के वीकली चार्ट के ऊपर एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना है जिससे गोल्ड ने ब्रेकआउट दिया था और ये गोल्ड के ब्रेकआउट लेवल को गोल्ड ने फिर से एक बार रिटेस्ट कर लिया है। गोल्ड के वीकली चार्ट के ऊपर आप देख सकते हो गोल्ड उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के ऊपर काम कर रहा है।
गोल्ड के वीकली चार्ट से अगर हम गोल्ड के मंथली चार्ट पर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर शूटिंग स्टार ये बेरिश रिवर्सल पैटर्न बना है। लेकिन दोस्तों, इसका कंफर्मेशन आना भी उतना ही ज़रूरी है, तो हमें ये अप्रैल महीना ख़त्म होने तक इसका इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर आप क्लियरली देख सकते हो गोल्ड का 20 महीनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज अभी भी गोल्ड के लिए बहुत ही अच्छे सपोर्ट का काम कर रहा है और गोल्ड अभी भी इसके ऊपर है। गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर भी गोल्ड ने एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न से ब्रेकआउट दिया है और अभी भी ये ब्रेकआउट लेवल के ऊपर ही है। तो जैसे कि आप देख सकते हो गोल्ड के डेली, वीकली और मंथली चार्ट के ऊपर गोल्ड उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के ऊपर काम कर रहा है। उसी तरह से वीकली और मंथली चार्ट के ऊपर असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न से ब्रेकआउट दिया है। लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर एक शूटिंग स्टार जो बेरिश रिवर्सल पैटर्न होता है वो भी बना है। तो दोस्तों, कोई भी क्लियर संकेत नहीं है कि आने वाले दिनों में गोल्ड कैसे परफॉर्म कर सकता है। लेकिन दोस्तों, हमने आपको पहले ही बताया है कि गोल्ड अगर 1830 से 1860 के एरिए में आता है तो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का अच्छा मौका हो सकता है। सिल्वर के वीकली चार्ट के ऊपर आप देख सकते हो 21.40 डॉलर से 22 डॉलर का एरिया बहुत ही अच्छा सपोर्ट है और यही सपोर्ट के पास 200 वीक का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी आता है। तो सिल्वर जब तक इसे तोड़ता नहीं है, सिल्वर के अंदर कोई भी नई गिरावट नहीं आएगी। तो दोस्तों, ये वीडियो का सारांश यह है कि गोल्ड के डेली, वीकली और मंथली चार्ट के ऊपर अभी भी कोई क्लियर संकेत नहीं है। लेकिन अगर गोल्ड 1830 से 1860 डॉलर के एरिए के पास आता है तो हमें लगता है वहाँ पर एक बार इन्वेस्टमेंट के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.